हाय दोस्तों, कैसे हैं? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे और आप अपने घरों में सुरक्षित होकर पढ़ाई का काम कर रहे होंगे। दोस्तों आज हम फिर हाजिर एक नई वीडियो लेकर के। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, जवाहर नवोदय विद्यालय ने एंट्रेंस एग्जाम प्रवेश परीक्षा लिया था 2022 का, जो कि पेपर आपका 30 अप्रैल को हो गया था। दोस्तों रिजल्ट उसका 8 जुलाई 2022 को आ गया था। रिजल्ट के बाद ढेर सारी दिक्कतें आई बच्चों को लेकर के कि सेकंड लिस्ट कब आएगी, नंबर कैसे देखें, ढेर सारी समस्याएं, बहुत सारा बच्चों ने मैसेज करके अपने दुख व्यक्त किए कि सर मेरा इतना नंबर था, नहीं हुआ। दोस्तों मैं बता दूं, फिलहाल मैं जहां पे हूं कुशीनगर में हूं, यहां पर मैं जो देख पा रहा हूं 98 नंबर पाने वाला, या 98 नंबर ना समझे 80 जो कि आपके क्वेश्चन दिए गए थे, यहां पर जो आपके क्वेश्चन आपके 80 थे, इसमें से जिस बच्चे ने, इसमें से ध्यान दीजिएगा, जिस बच्चे ने 78 क्वेश्चन सही किया था, 78 क्वेश्चन सही हुए, उनके रिजल्ट आए हुए हैं। दोस्तों 78 क्वेश्चन जिस बच्चे का सही है दोस्तों, उनका रिजल्ट आया हुआ, मतलब दो क्वेश्चन गलत है जिनका, दो क्वेश्चन जिनका गलत है उनका रिजल्ट आया हुआ है। दोस्तों आपके यहाँ क्या स्थिति है, हर ज़िले में और हर राज्य में अलग अलग इनकी सिचुएशन हो सकती है। दोस्तों तो आप उम्मीद करें कि केवल दो क्वेश्चन गलत हो है तभी उनका रिजल्ट आया हुआ है। तो इतना से आप देख सकते हैं कि कितना इसमें कंपटीशन है दोस्तों, बहुत कम देखने को मिलता है ऐसा कंपटीशन, बट आपको बार बार जैसा कि मैं बताता हूँ, ये ओवर एज के बच्चों की वजह से ऐसा हो पाता है। ठीक है, वो बातें अपनी जगह पे है। अब आपकी बात, जो समस्याएं आपकी हैं, आपकी समस्याएं सर नंबर कैसे देखें। देखिए दोस्तों मैं बता दूं कि नंबर जवाहर नवोदय विद्यालय नंबर नहीं दिखाता किसी का, क्लियर करके बता रहा हूं, नंबर नहीं दिखाता दोस्तों। जवाहर नवोदय विद्यालय एक लिस्ट स्टार्टिंग में आप क्या क्या था, आप roll number, date of birth आप डाल रहे थे वेबसाइट पे जा करके, तो वहाँ पे बता रहे था यू आर मेन लिस्ट में आपका नाम है, एडमिशन के लिए आप कंसिडर करते हैं, मेन लिस्ट में आपका नाम दिया गया, ठीक है, ये पता चल गया। उसके बाद एक लिस्ट आई थी जो आपके ज़िले की आई थी, पूरा उसमें जिलेवाज दिया हुआ है कितने बच्चों का हुआ है, बच्चों का नाम उसमें दिया हुआ है, कोई नंबर वंबर नहीं दिया है दोस्तों, कितना नंबर पाए, कितना क्वेश्चन आपका सही है, ये कुछ नहीं। ये जो मैं बता पा रहा हूँ, ये बता पा रहा हूँ अपने कुछ जो रिलेटेड बच्चे हैं जिनको मैं जितना जानता हूँ, दस बीस पचास बच्चे, उनके बीच से निकल के आया है कि दो क्वेश्चन जिनका गलत है, जिनका तीन क्वेश्चन गलत है, मेरी जान पहचान में चार पांच बच्चे हैं, उनका रिजल्ट नहीं आया दोस्तों। इस वजह से मैं बता पा रहा हूँ इतना गया। और आपके ज़िले में हो सकता है, आपके प्रदेश में हो सकता है कि अलग इसकी कंडीशन हो, लेकिन फिर भी कंडीशन इन्हीं के आसपास होगी कि 97 तक मेरे दिमाग से दिमाग से 97.50 तक जो बच्चे पाए हैं उनका सिलेक्शन हुआ है, या हम मान सकते हैं 95 तक भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ होगा, लेकिन इससे कम, मतलब आप समझ सकते हैं कि 94, 93 आपका, और आप 92 या 91 या 90, ये सब बच्चे जो हैं waiting list के लिए उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि केवल 94 या 95 के आसपास अगर आपके प्रदेश में नहीं हुआ है तो, आपके प्रदेश में अगर 97 तक हुआ है तो 96 वाले उम्मीद कर सकते हैं, 96 पॉइंट समथिंग वाले उम्मीद कर सकते हैं कि मेरा सेकंड लिस्ट में नाम आएगा। अब बात फंसती है कि सेकंड लिस्ट आएगा कब, तो मैं बता दूं दोस्तों, जिनका एडमिशन होने वाला है उनका जो एडमिट कार्ड है या तो फिर उनका एडमिट कार्ड का लेटर जिसको कहते हैं, वो का लेटर बुलावा आ चुका है स्कूल की तरफ से। आपके ज़िले में Navodaya विद्यालय होता है, हर ज़िले में Navodaya विद्यालय है। आपके लगभग ज़िले पर वो Navodaya विद्यालय ज़िले के आसपास होता है, वहाँ पर आप पता करें कहाँ पे है, सबको लगभग पता भी रहता है। वहाँ से या तो आपका कॉल आएगा जो नंबर आपने शुरुआत में फॉर्म भरने के समय डाला था, या कुछ गार्जियन हैं जो कि जागरूक हैं, वो जा कर के वहाँ से अपना प्रिंसिपल से मिल भी चुके होंगे अब तक, मैं उम्मीद करता हूँ। और आपके 11 तारीख से लेकर के हमें लग रहा है 15-20 तारीख के अंदर अंदर सारे सारे लोगों का बुलावा आ जाएगा, सारे जहाँ जहाँ भी प्रदेश होंगे अलग अलग। आपका अगर बुलावा आ चुका है तो कमेंट करके हमें बताएं दोस्तों कि आपका बुलावा कब आया है। अब बात ये आ गई कि आपका बुलावा आ चुका है, आपका लगभग बीस उस तारीख तक सबको ले लिया जाएगा। जैसा कि आप कोरोना के पीरियड में था तो पाँच दिन के अंदर ही आ गया था, सबको बुला दिया गया था, उसके हिसाब से तेरह तारीख तक सबको बुला लेना चाहिए था। ठीक है, आज चौदह तारीख है दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ। तो अभी तक जो जानकारी मिली है कि ऐसा कुछ अभी नहीं है, आज बुलावा लोगों का आ रहा है, बहुत जगह बुलावा आ चुका है, बलिया में या और जगह पे देखें तो बुलावा आ चुका है, लोग जा चुके हैं। तो ये सब सारी कंडीशन होते होते जो भी दो चार दस पंद्रह दिन लगे, उसके बाद जब ये क्लियर हो जाएगा कि जिन बच्चों का जिन्होंने लिया है इसमें इनका एडमिशन ले रहे हैं, ये अगर एडमिशन लेने का मतलब कहीं चालीस सीट है और कहीं अस्सी सीट है दोस्तों, अगर देखेंगे आप जो बच्चे एडमिशन नहीं लेने वाले होंगे, कहीं अस्सी है तो चार पाँच बच्चे या छः सात बच्चे हो सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा न ले पा रहे हों कुछ कारणों की वजह से। यहाँ पे होंगे तो तीन चार बच्चे या पांच बच्चे इसमें नज़र आ रहे होंगे, नहीं ले रहे होंगे, तो उनके लिए ही सेकंड लिस्ट जारी की जाएगी और बिल्कुल की जाएगी दोस्तों। और बिल्कुल उम्मीद रखें ये अक्टूबर नवंबर में सेकंड लिस्ट नहीं आएगी। बच्चे का मतलब पढ़ाई कब होगा, जब अक्टूबर नवंबर में रिजल्ट आएगी। आप ये सोचिए ना, रिजल्ट जो आएगा आपका अगस्त में आ जाएगा फर्स्ट वीक तक। जो भी waiting list का बुलावा है, waiting list का कोई कोई रिजल्ट उजल्ट नहीं आएगा, कोई ऑनलाइन वो जारी नहीं करेंगे, वो बुलाएंगे ही कॉल करके, या फिर जो बच्चे वहाँ पे संपर्क में जा करके पहले गार्जियन कर चुके होंगे संपर्क, उन्हीं में से किसी को बुलावा आ जाएगा अगर वो जानते होंगे। तो इसलिए वहाँ पे जाके आपका मिलना बहुत ज़रूरी है, वहाँ पे जा करके आप मिल लीजिए, ये सही होगा आपके लिए। दूसरी चीज़, कुछ बच्चे इस में हैं कि हम एडमिशन लें कि न, आप बिल्कुल एडमिशन ले लीजिए दोस्तों। आपको मैंने बता दिया इक्का दुक्का नंबर कम होगी मेरिट और उस पर आपका होगा।
आप एडमिशन ले लीजिए जहाँ पर भी आपको पढ़ना है, अगर आ जाएगा तो चले जाइएगा, ठीक है, लेकिन एडमिशन लेके अपनी पढ़ाई लिखाई का सुचारू रूप से चालू कर दीजिए। बहुत जल्द ही मैं अगली वीडियो लेकर के आऊँगा, वहाँ पे आपको बताऊँगा कि आपके और क्या-क्या चांसेस अब बचे हुए हैं, कहाँ-कहाँ पे और अपने हाथ पैर आप चला सकते हैं। बिल्कुल आप निराश ना हो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे मैसेज किए थे बहुत घबरा के, सर अब हम क्या करें, नहीं समझ में आ रहा। कुछ नहीं बच्चे, अभी तो तुम्हारी स्टार्टिंग है, अभी क्यों घबरा रहे हो, सारी ज़िंदगी बची हुई है मुकाम पाने के लिए। तो बिल्कुल ना घबराएँ आप, अपने मंजिल के लिए आपने जो स्टार्ट किया है ये पहला पावदान, आप 90 से ऊपर नंबर ला रहे हैं यार, आप बहुत महान हो। इतने अच्छा नंबर ला करके आप ये सोच रहे हो कि हमारा कहीं नहीं, यहाँ नहीं होगा कहीं और ज़रूर होगा, आप बिल्कुल उम्मीद रखो। और दूसरी चीज़ हम ये बता दें कि आपका नहीं हुआ तो इसका मतलब नहीं है कि आप फेल हैं, आप ख़राब हैं, ऐसा कुछ नहीं। आप बहुत अच्छा नंबर लाए हैं, आप अपने पे भरोसा रखिए। और जो बच्चे पास हो गए हैं उन्हें ढेर सारा कंग्रेचुलेशन, बार बार बधाई मैं दे रहा हूं कि आप बहुत अच्छा किए हैं, आपका निकल चुका है, लेकिन जो नहीं निकला वो ख़राब नहीं है। तो जिन बच्चों का एडमिशन हो रहा है, कॉल लेटर आ चुका है, सर हम हमें भी कमेंट करके बताएं कि सर मेरा आ चुका है, हम आ, अपना वहाँ पे सारा डॉक्यूमेंट जमा कर चुके हैं। अगर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो बिल्कुल बताइए, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो भी दोस्तों आप तक पहुँचाऊँगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी बातें आपको समझ में आएगी, आपको क्या करना है, सेकंड लिस्ट को लेकर के आपको क्या प्रॉब्लम है, बिल्कुल उस पर ना घबराएं। नंबर कहीं से आपका नहीं दिखाया जाने वाला है दोस्त, नंबर नहीं पता चलता इसमें, यही तो दिक्कत है। पारदर्शिता होनी चाहिए। जब बहुत सारे बच्चे ने कमेंट किया था कि नहीं पारदर्शिता होनी चाहिए, बिल्कुल नंबर हमारा दिखाना चाहिए। इतना बच्चा मेहनत किया, कम से कम नंबर देके तो संतुष्टि मिलती कि इतना नंबर पाएँ। और जो भी नंबर लोग बता रहे हैं अपना, आपको मैं क्लियर बता रहा हूँ कि आंसर की आई थी, आंसर की से उन्होंने अपने बुकलेट को मिलाया है, मिलाने के बाद वो बता पा रहे हैं कि मेरा नंबर इतना। आप बिल्कुल ना घबराएं, कहीं से नंबर उम्बर नहीं दिखा रहा, और नंबर उम्बर देखने के चक्कर में भी आप ना पड़ें। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।